नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका हमारे YouTube channel kheti with Maniram पे स्वागत है। shehad सेहत के लिए अच्छा होता है, यह बात तो हर कोई जानता है, परंतु जो shehad हम खा रहे हैं वह शुद्ध है या अशुद्ध, यह बात बहुत कम लोग जानते हैं। अशुद्ध shehad हमारी सेहत को सुधारने के बजाय बिगाड़ सकता है। तो हम आज आपको कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे बताएंगे जिससे आप शुद्ध shehad की पहचान कर सकते हैं, इसलिए वीडियो के अंत तक आप हमारे साथ बने रहिए। shehad को लेकर लोगों में बहुत सारी भ्रांतियां हैं। अधिकतर लोग हैं वो नकली shehad को असली और असली shehad को नकली समझते हैं। तो आप सोच रहे होंगे वो कैसे? जो आप यह shehad सफ़ेद रंग का देख रहे हैं, ये सरसों के खेतों में मधुमक्खियों का पालन करके बनाया हुआ है, यानी मधुमक्खियों ने सरसों के फूलों का रस चूसकर इस shehad को बनाया है। यह एकदम शुद्ध shehad है, परंतु लोग इसे अशुद्ध या चीनी से बना हुआ shehad समझते हैं और बहुत से लोगों को तो सफ़ेद रंग का shehad है वो देखा हुआ भी नहीं है या जानते भी नहीं है कि सफ़ेद रंग का भी shehad होता है। इस shehad को क्रीम honey के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह व्हाइट क्रीम की तरह जमा हुआ दिखाई देता है। लोगों में जानकारी के अभाव के कारण यह शुद्ध shehad भारत में नहीं बिकता है। इस shehad का पूर्णतः निर्यात होता है और विदेशों में इसकी बहुत मांग है। तो इसलिए आप shehad को उसके कलर या उसके रंग से उसकी शुद्धता को न आंके, क्योंकि shehad का रंग है वो इस बात पर निर्भर करता है कि मधुमक्खियों को कौन सी फसल पर पाला जा रहा है। मधुमक्खियों को लेक्टस, लीची, अजवाइन, सरसों, बेरी, शीशम आदि अनेक पौधों पर पाला जा सकता है और इन सभी फसलों से तैयार shehad अलग-अलग रंग का होता है। तो इसलिए आप सबसे पहले इस भ्रम को दूर करें कि shehad केवल गोल्डन रेड कलर का लिक्विड पदार्थ होता है। तो आइए अब जानते हैं कि हम शुद्ध shehad की घर पर ही पहचान कैसे करें। तो सबसे पहला जो पहचान का तरीका है वह है कांच की मदद ले, यानी इसके लिए आपको कांच की प्लेट लेनी है, इसमें shehad की कुछ बूंदें गिरानी है। यदि honey को टपकाने पर यह सांप की कुंडली के जैसे आकृति बना ले तो यह शुद्ध होगा, लेकिन shehad तुरंत फैल जाए तो यह नकली होगा। दूसरा तरीका है पानी के साथ मिलाकर देखें। आप पानी की सहायता से भी असली और नकली shehad की पहचान है वो कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक कांच के गिलास में साफ पानी लेना है, इसमें पतले तार के रूप में shehad को गिराना है। यदि shehad शुद्ध होगा यह पतले तार के जैसे गिलास की सतह पर बैठ जाएगा, जबकि अशुद्ध honey है वो पानी में घुल जाता है। तीसरा जो तरीका है वो है shehad को रुई में भिगोकर उसकी बत्ती बनाइए। अब इसकी बत्ती को जलाइए।
यदि shehad नकली होगा तो यह जलेगा ही नहीं, यदि जल भी जाता है तो यह चिटचिट की आवाज़ के साथ जलेगा और यदि असली है तो shehad तुरंत जलाने पे जल जाएगा। सफ़ेद कपड़े से भी आप shehad की शुद्धता को जान सकते हैं। इसके लिए आपको साफ सफ़ेद कपड़े पर shehad की कुछ बूंदें गिरानी है। थोड़ी देर बाद इस कपड़े को पानी से धोए। यदि shehad शुद्ध होगा तो कपड़े पर दाग नहीं लगेगा, लेकिन यदि shehad अशुद्ध होगा तो कपड़े पर दाग लग जाएगा। मौसम से भी आप shehad की शुद्धता का पहचान कर सकते हैं। आपको बता दें कि असली shehad है वो सर्दी या ठंडी के मौसम में जम जाता है, जबकि गर्मी के मौसम में पिघल जाता है। लेकिन यदि आपका shehad हर मौसम में एक जैसा ही रहता है तो आपको समझ जाना चाहिए कि shehad में मिलावट की गई है। छठा तरीका है, आप लकड़ी के सहायता से भी shehad की शुद्धता की जान सकते हैं। इसमें आपको एक लकड़ी का टुकड़ा लेना है और इस लकड़ी के टुकड़े में shehad की कुछ बूंदें गिरानी है। इसके बाद shehad के पास माचिस की तीली लानी है। यदि shehad जलने लगे तो यह shehad शुद्ध होगा, यदि नहीं जलता है तो अशुद्ध होगा। मक्खी भी बता सकती है कि shehad शुद्ध है या अशुद्ध। मक्खी लगभग सभी घरों में रहती है। ऐसे में असली नकली shehad की पहचान मक्खी के जरिए पता कर सकते हैं। शुद्ध shehad में मक्खी फंसती नहीं है, बल्कि फड़फड़ाकर उड़ जाती है, जबकि मिलावटी shehad में मक्खी फंसकर रह जाती है और वहीं पर मर जाती है। तो इन सभी तरीकों से आप असली और नकली shehad में अंतर कर सकते हैं या असली shehad को पहचान सकते हैं। तो यदि आपको वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले घंटे को दबाना ना।